Hello and welcome back to this channel. तो आज हम सीखेंगे कि सलवार में प्लेट्स किस तरह से डाली जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको कलियों को पार्ट के साथ जोड़ लेना है। कलियों को पार्ट के साथ जोड़ लेने के साथ आपको सबसे पहले यहाँ पर देखना है कि एक कली की चौड़ाई कितनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस कली की चौड़ाई लगभग इतनी है। इसकी चौड़ाई के हिसाब से हमारी एक अच्छी सलवार तैयार हो जाएगी, एक नॉर्मल सलवार। ना तो वो ज़्यादा हल्की दिखेगी, ना ही ज़्यादा भारी, एक अच्छी सलवार हमारी तैयार हो जाएगी। मैंने यहाँ पर सभी पार्ट कलियों को एक साथ अटैच नहीं किया है, दोनों अलग अलग रखे हैं। और यहाँ पर इस तरह से आगे की तरफ थोड़ा सा मार्जिन हम आगे की तरफ छोड़ देंगे और उसके बाद से हम सिलाई शुरू करेंगे। यहाँ पर जहाँ तक हमारी मशीन आती है, यानी कि साढ़े तीन इंच तक, यहाँ से फैब्रिक को हमें इस तरह से उठा लेना है और उसकी प्लेट्स डाल देनी है। इस तरह से आप आसानी से प्लेट्स डाल सकते हैं, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये वीडियो आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। बिल्कुल इसी तरह से मशीन तक यानी कि साढ़े तीन इंच तक हम इस तरह से प्लेट्स इसमें डालते जाएंगे। कली की चौड़ाई के हिसाब से हमें इसमें गैप रखना है। आपने यहाँ पर जितनी कली की चौड़ाई है वो देखी है, तो उस हिसाब से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा गैप रखेंगे। लगभग हाफ इंच का इसमें गैप रखा है मैंने। अगर आपकी कली की चौड़ाई और भी ज़्यादा है तो आप इसमें इससे भी कम गैप रखिएगा, और यदि आपकी कली की चौड़ाई कम है तो आप इससे ज़्यादा गैप रखें। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि यदि हम यहाँ से प्लेट्स उठाते हैं तो ये जोड़ वाला हिस्सा है जो वो आगे ऊपर की तरफ आएगा, जो कि हमें ऊपर की तरफ नहीं चाहिए। तो आप या तो छोटा बल ले सकते हैं या फिर बड़ा बल ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बड़ी प्लेट डाली है। उसके बाद हमें पार्ट को इस तरह से मिला लेना है जोड़ से और उसके हाफ में कट लगा देना है और उस बिल्कुल उसी तरह से हमें प्लेट्स को डाल लेना है। और जहाँ पर हमने कट लगाया है उस पर भी हम प्लेट्स डालेंगे, क्योंकि ये हमारा सेंटर में रहेगा और जो हम मोहरी बनाते हैं वो हमारी घूमेगी नहीं, वो भी बिल्कुल सेंटर में ही रहेगी। इसलिए हम इस कट को ऊपर की तरफ रखते हैं और इसी तरह से हम प्लेट्स डालते जाएंगे। अगर आप जोड़ को ऊपर रखना चाहते हैं तो आप इसे ऊपर की तरफ भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने किसी भी मेज़रमेंट का यूज़ नहीं किया है, बिना मेज़रमेंट के ही मैंने यहाँ पर प्लेट्स डाली हैं। इसी तरह से आप भी इसमें प्लेट्स डाल सकते हैं। ये प्लेट्स डालने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लगभग इतना फैब्रिक पीछे की तरफ बच गया है, जिसमें पीछे की तरफ एक प्लेट्स भी डलेगी तो वो बेल्ट के हिसाब से बिल्कुल सही है। जब आप इसे बेल्ट के साथ अटैच करें तो अगर ये वाला कपड़ा हमारा ज़्यादा रह जाता है तो आप इसमें एक एक्स्ट्रा बल और डाल दीजिएगा। अगर ये कम रह जाता है तो इसमें से एक बल हटा दीजिएगा। इस तरह से एक हिस्से में हमारी प्लेट्स डलकर तैयार हो चुकी हैं। इसी तरह से दूसरे हिस्से में भी हमें प्लेट्स डाल लेनी है।
मैंने यहाँ पर दोनों हिस्सों को एक साथ अटैच इसलिए नहीं किया है क्योंकि दोनों हिस्सों में फिर प्लेट्स डालने में दिक्कत आती है। एक हिस्से की प्लेट्स तैयार करने के बाद मैंने दूसरे हिस्से की भी प्लेट्स तैयार कर ली है और इन्हें इस तरह से इसके ऊपर रख देना है। दोनों फैब्रिक अंदर की तरफ़ सीधे रखे हुए हैं। उसके बाद इसके लास्ट पार्ट को यहाँ से भी हमें जॉइंट कर लेना है और इसमें भी प्लेट्स, एक एक प्लेट्स दोनों तरफ़ हमें डाल देनी है और यह बिल्कुल रेडी है।